प्यारे बच्चों, वेरी गुड मॉर्निंग। आज हम ए विजिट टू कैम्ब्रिज जो लेसन नंबर फोर है उसका रिमेनिंग पार्ट पढ़ेंगे। ये यहाँ से स्टार्ट करेंगे। Then you see the head twisted sideway into a slump. Slump का मतलब होता है कंधों से झुका हुआ, साइड वे मतलब की तरफ। Then you see the head, उसके बाद आप देखते हैं कि उनका जो सिर है, हेड माने सिर, twisted sideway into a slump, उनके कंधों पर झुका हुआ है। The torso shrunk inside the pale blue shirt, और टोर्सो का मतलब होता है धड़कन, ये धड़, और जो उनकी धड़ है वो श्रिंक माने सुकुड़ गई है, अंदर घुस गई है। Inside the pale blue shirt, जो उनकी पीली शर्ट, ब्लू शर्ट थी, नीली शर्ट थी, उसमें उसकी जो, उनकी जो गर्दन है वो अंदर धस गई है, यानी कि उनकी गर्दन झुकी हुई थी, शर्ट के अंदर घुसी हुई थी। The wasted legs, और उनके पैर बेकार थे या मरे हुए थे। You see, you look at his eyes, अगर आप उनकी आंखों की तरफ देखते हैं, which can speak still, जो अभी भी कुछ बोलती है, and they are saying something huge and urgent, और वो कुछ आपको बहुत ही बड़ा और वो बहुत ही आवश्यक चीज़ बताने वाली है। It is hard to tell what, लेकिन ये कहना बड़ा मुश्किल है, ये समझना बड़ा मुश्किल है कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। But you are shaken because you have seen something you never thought could be seen. लेकिन आप इस चीज़ को देख करके बड़ा हैरान रह जाते हैं कि आप वो चीज़ देखते हैं जो आपने कभी देखने, देखी नहीं है। What do you think is the best thing about being disable, I asked him earlier. मैंने, फिरदौस कंगा बोलते हैं कि मैंने स्टीफन हॉकिंग से पहले पूछा था, अर्लियर माने पहले पूछा था कि what do you think is the best thing about being disable, अपंग होने में, अपाहिज होने में क्या चीज़ सबसे अच्छी है। तो I don't think there is anything good about being disable. अब लेखक कह रहे हैं कि वो सेंट स्टीफन कह रहे हैं कि मैं नहीं समझता कि डिसेबल होने में कोई चीज़ अच्छी है, यानी कि डिसेबल होना, अपंग या अपाहिज होना कोई अच्छी बात है, ये मैं नहीं समझता। I think I said you do discover how much kindness there is in the world. और I think I said, और मैंने कहा कि मैं समझता हूँ कि आप डिस्कवर करो, आप खोज करो कि इस संसार में कितनी दयालुता है। यस he said, उसने कहा कि yes it is, it was a disadvantage of his voice synthesizer that it could convey no inflection, no sides and tone. तो वो कह रहे हैं कि ये उनकी आवाज़ जो थी, कंप्यूटर वाली आवाज़ थी, उसका डिसएडवांटेज था, क्योंकि वो ना तो उतराव चढ़ाव इन्फेक्शन इन्फ्लेक्शन माने है, उसमें कोई सुर में ताल नहीं थी, ठीक है? कोई पिच नहीं था, कोई ऊंचाई नीचाई वो नहीं थी। नो साइड्स ठीक है? कोई छायाकरण नहीं था। नो टोन और ना ही कोई लहजा था, क्योंकि वो कंप्यूटर से बोलते थे, एक ही टोन में आवाज़ निकलती थी, उसमें ना कोई भावुकता थी, ना कोई सुर की लय थी, ना कोई उसमें परिवर्तन था, कुछ नहीं था। And I could not tell how enthusiastically he agreed with me और I could not tell और मैं आपको बता नहीं सकता कि वो कितने खुश होकर के मेरी बात से सहमत थे। आगे क्या लिखा है? Every time every time I shifted in my chair और turn my wrist to watch the time watch माने देखना होता है वॉच माने घड़ी भी होता है वॉच माने देखना भी होता है रिस्ट माने कलाई, ठीक है? हर हर समय जो है वो अपनी चेयर पे शिफ्ट इधर से उधर खिसकते रहते थे और अपनी कलाई को देखते रहते थे कि क्या टाइम हुआ है। I wanted to make every one of our thirty minutes count और वो अपनी घड़ी क्यों देखते रहते थे? क्योंकि वो आधा घंटा जो उनको दिया गया था, उसका पूरा सदुपयोग करना चाहते थे। ये एक इडियम है one of our thirty minutes count मतलब वो अपने हर एक मिनट को जो है उपयोग में लाना चाह रहे थे, हर एक क्षण को। मिनट का मतलब यहाँ क्षण से है, हर एक क्षण को वो उसको अपने सदुपयोग में लाना चाह रहे थे। I felt a huge relief and exhilaration in the possibility of my body और उनको फील हुआ बहुत आराम। I felt a huge relief मुझे बहुत आराम हुआ एंड एक्जिलेशन और आनंद हुआ in the possibility of my mind मेरे शरीर में जो अक्षमताएँ थी उसको देख करके कि मेरे अंदर बहुत कुछ छिपा हुआ है, मेरे अंदर बहुत कुछ है। जैसे सेंट स्टीफन कुछ, स्टीफन हॉकिंस कुछ भी कर सकते हैं तो ऐसे मैं भी, मेरे अंदर भी बहुत पॉसिबिलिटी है, बहुत संभावनाएँ हैं शरीर के अंदर। मैं संसार में कुछ भी कर सकता हूँ। How little it matters then ये कोई बड़ी बात नहीं है that I would never walk or even stand ये कोई बड़ी बात नहीं है कि मैं चल नहीं सकता या इसमें कोई नुकसान नहीं है कि मैं चल नहीं सकता या मैं खड़ा नहीं हो सकता, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है? तो प्यारे बच्चों, इसमें यही कहा कि आदमी चल नहीं सकता, बोल नहीं सकता, खड़ा नहीं हो सकता, ये कोई मैटर नहीं करता। मैटर करता है कि हम जितने भी हमारे अंदर पॉसिबिलिटी है, जितने भी हमारे शरीर में कैपेबिलिटी है, उसको हम सदुपयोग करें। आगे क्या लिखा है? I told him how he had been an inspiration beyond cliche for me and surely for others मैंने उनसे पूछा कि कितने लोग हैं जो आपसे इंस्पायर हुए हैं मेरी मेरी तरह।
Did that thought help him क्या इस विचार से उनको कोई सहायता मिली? नो he said नहीं। कि उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है कि मेरे मेरे से बहुत लोगों ने इंस्पायरेशन ली है, मेरे से बहुत लोगों ने प्रेरणा ली है ताकि वह भी अपना जीवन अच्छा बना सके। I thought how foolish I was to ask अब लेखक कह रहे हैं कि मैं कितना मूर्ख हूँ कि मैं उनसे ऐसी ऐसी बातें पूछ रहा हूँ कि आपसे भी कोई इंस्पायर हुआ है क्या, आपसे भी किसी ने प्रेरणा ली है क्या। When your body is claustrophobic room and the walls are growing narrow day by day, it does not do much good to know that there are people outside smiling with admiration to see you breathing still. इसमें यह कहा कि when your body is catastrophobic room, जब आपकी बॉडी एक छोटे से रूम के अंदर रहे, यानी कि उस व्हील चेयर पे ही तक ही सिमट के रह जाए, walls are growing narrow and narrow, और उस रूम की वाल ऐसी हो जाए जैसे कि वो व्हील चेयर पे बैठे थे, छोटी सी दीवार हो जाए, मतलब एक इतना छोटा रूम हो जाए जैसे कि व्हील चेयर है। It does not do much good to know, और यह जान के आपके ज़्यादा खुशी नहीं होगी, that there are people outside, बाहर बहुत सारे लोग हैं, स्माइलिंग जो हँसते हैं, with admiration to see you breathing still, कि उसके बाद भी आप अभी तक सांस ले रहे हो या अभी तक जिंदा हो। तो बहुत सारे लोग ऐसे जो दूसरे की भावनाओं को नहीं समझते, दूसरे की प्रॉब्लम को नहीं समझते। हमें दूसरे की प्रॉब्लम समझनी चाहिए, उनका साथ देना चाहिए, उनकी हेल्प करनी चाहिए, और ये नहीं सोचना चाहिए कि ये अपंग है, ये अपाहिज है, ये कुछ नहीं करेगा। ठीक है, जैसे इन दो महान व्यक्तियों ने कितने एक बहुत बड़े महान लेखक हुए हैं, जर्नलिस्ट हुए हैं, दूसरे साइंटिस्ट हुए हैं, तो दोनों जो चल नहीं सकते थे, बोल नहीं सकते थे। तो हमें अपने जीवन में बच्चों कभी निराश नहीं होना चाहिए, हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए। आगे क्या लिखा है, is there any advice you can give disable people, क्या कोई आपके पास कोई सलाह है जो आप अपंग लोगों को, अपाहिज लोगों को दे सकते हैं। Something that might help make life better, कुछ ऐसी चीज़ जो उनके जीवन को और भी अच्छा बना दे। They should concentrate on what they are good at, ये बहुत बड़ी बात बताई स्टीफन हॉकिंस ने कि they should concentrate, उनको ध्यान देना चाहिए on what they are good at, जिस चीज़ में वो अच्छे हैं। ठीक है, जिस चीज़ में वो अच्छे हैं उनको उसी चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। कोई साइंस साइंटिस्ट बनना चाहता है तो उनके सब्जेक्ट पे ध्यान देना चाहिए, कोई दूसरा कोई इंजीनियर बनना चाहता है तो उसके सब्जेक्ट पे ध्यान देना चाहिए। तो हमेशा जो चीज़ अच्छी लगती है उसी पे कंसंट्रेट करना चाहिए। आगे क्या लिखा, half an hour was up, आधा घंटा अप हो चुका था, समाप्त हो चुका था। I think I have annoyed you enough, और मैंने कहा, लेखक कह रहे हैं कि मैंने उनको कहा कि मैंने शायद आपको काफ़ी तंग किया है। I said grinning thank you for, और मैंने कहा हँसते हुए, मुस्कुराते हुए, thank you for this.
इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे आधा घंटा दिया, मुझे आपसे बहुत सारी प्रेरणा मिली। सबसे बड़ी प्रेरणा लेखक को यह मिली कि भले ही आप अपाहिज हो, लेकिन जीवन में कुछ भी कर सकते हैं, जैसे कि स्टीफन हॉकिंस ने किया है। I touched his shoulder, मैंने उनके कंधों को टच किया and wheel out into the summer evening, और उसके बाद मैं समर इवनिंग में गर्मी की शाम को निकल पड़ा। तो प्यारे बच्चों, ये आपका लेसन था ए विजिट टू कैम्ब्रिज, जिसमें लेखक फिरदौस कंगा ने अपनी यूनिवर्सिटी कैम्ब्रिज में जो उनकी विजिट हुई थी, स्टीफन हॉकिंस से मुलाकात हुई थी, उसके बारे में बताया है। और उससे बच्चों हमें आप सभी को यही शिक्षा लेनी चाहिए कि आप जैसे भी हैं अपने काम में आगे बढ़ते रहें, अपना काम ईमानदारी से करते रहें। उसमें शरीर कोई मैटर नहीं करता, शरीर आपका अच्छा है बुरा है कोई मतलब नहीं है, आपके इरादे अच्छे होने चाहिए, बुलंद होने चाहिए। इसके साथ धन्यवाद।